नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने ही चैनल GROWPunji में। दोस्तों आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं UJJIVAN SMALL FINANCE BANK और आरती इंडस्ट्री, ये दोनों स्टॉक के बारे में। दोस्तों UJJIVAN SMALL FINANCE BANK के स्टॉक में आज के दिन हमें 20% तक का डाउन ट्रेंड देखने को मिला है और वहीं पर आरती इंडस्ट्री के स्टॉक में 3% का डाउन ट्रेंड देखने को मिला है। दोस्तों ये दोनों स्टॉक में कुछ न्यूज है, उस बारे में डिटेल में जानेंगे। तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों UJJIVAN SMALL FINANCE BANK के स्टॉक की भी प्राइस चल रही है 19.70 और आज के दिन हमें इस स्टॉक में 19% का एक डाउन ट्रेंड देखने को मिल चुका है। दोस्तों सबसे पहले तो हम ये जानेंगे कि हमें आज के दिन इस स्टॉक में इतना बड़ा डाउन ट्रेंड देखने को क्यों मिला। वैसे तो आज के दिन मार्केट ही 100 पॉइंट से ज्यादा डाउन था, लेकिन फिर भी हमें इस स्टॉक में बहुत ही ज्यादा डाउन ट्रेंड देखने को मिल चुका है। दोस्तों कंपनी के मैनेजिंग डायरेक्टर नितिन चाग ने आज रिजिग्नेशन दे दिया है, इस वजह से हमें इस स्टॉक में 19% का डाउन ट्रेंड देखने को मिला है। आज के डाउन ट्रेंड का रीजन ये है, लेकिन फिर भी हम पहले के डाउन ट्रेंड की बातें करें तो पहले से ही हमें इस स्टॉक में एक डाउन ट्रेंड देखने को मिल रहा है। 2019 दिसंबर में इस स्टॉक का आईपीओ आया था, तब से कंटिन्यू हमें इस स्टॉक में डाउन ट्रेंड देखने को मिल रहा है। आप देख सकते हैं कि 2019 में इस स्टॉक की प्राइस क्या चल रही थी और उसके बाद में स्टॉक की प्राइस कहां पर आ गई थी। बाद में जैसे जैसे मार्केट ने रिकवरी दी तो हमें इस स्टॉक में भी थोड़ा सा रिकवरी देखने को मिला, लेकिन कंटिन्यू फिर हमें इस स्टॉक में एक डाउन ट्रेंड देखने को मिल रहा है। दोस्तों मेरी सलाह यही है कि ऐसे स्टॉक में आप अपना इन्वेस्टमेंट ना करें, इससे अच्छे ए ग्रेड के स्टॉक में आप अपना इन्वेस्टमेंट करें। इस स्टॉक में आगे हम सिर्फ होप पर ही रह सकते हैं कि अगर कंपनी के मैनेजमेंट में कुछ चेंजेस आए तो ही हमें इस स्टॉक में एक अच्छा अपट्रेंड देखने को मिलेगा, क्योंकि टेक्निकली और फंडामेंटली इस स्टॉक में हमें अपट्रेंड देखने की पॉसिबिलिटी नहीं लग रही है। अब हम सेकंड स्टॉक के बारे में जान लेते हैं जो है आरती इंडस्ट्री। दोस्तों आरती इंडस्ट्री लिमिटेड स्टॉक की भी प्राइस चल रही है 930 और आज के दिन हमें इस स्टॉक में ऑलमोस्ट 3% का डाउन ट्रेंड देखने को मिला है। सबसे पहले हम ये जान लेते हैं कि आरती इंडस्ट्री के स्टॉक में न्यूज क्या है। दोस्तों आरती इंडस्ट्री डीमर्ज होने वाली है और नया स्टॉक आपके डीमेट में ऐड हो जाएगा। उस स्टॉक का नाम रहेगा आरती फार्मा लैब। अगर आपके पास आरती इंडस्ट्री के 4 स्टॉक है तो आपके डीमेट में आरती फार्मा का एक स्टॉक आएगा। अगर 400 शेयर है आरती इंडस्ट्री के तो 100 शेयर आपके डीमेट में ऐड हो जाएंगे आरती फार्मा लैब के। दोस्तों आरती इंडस्ट्री में जो रिवेन्यू जनरेट होती है उस रिवेन्यू का 20% रिवेन्यू फार्मा बिजनेस से आता था। अब हम ये जान लेते हैं कि आरती इंडस्ट्री का चार्ट अभी क्या बता रहा है। दोस्तों मार्केट ऑलरेडी डाउन ट्रेंड में चल रहा है और आरती इंडस्ट्री के चार्ट पर भी हमें आने वाले टाइम में और डाउन ट्रेंड देखने को मिल सकता है। तो अगर आपने इस स्टॉक में एंट्री ली हुई है तो आप इस स्टॉक को एसएल के साथ मेंटेन करें, क्योंकि हैवी लॉस से अच्छा है आप मिनिमम लॉस के साथ ही चले। दोस्तों अगर यह वीडियो आपको पसंद आया हो तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। जय हिंद।